हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज आ, की जो रीडिंग है हम करने वाले हैं आपके पार्टनर की Current feelings को चेक देखेंगे कि आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है आपके लिए, ठीक है। सो, ये टॉपिक रहने वाला है हमारा और आज की ये दूसरी रीडिंग है, यानी कि पहली रीडिंग जो थी वो थी कि आप अपने पार्टनर की नज़रों में कैसे दिखते हो, यानी कि आपकी इमेज क्या है उनकी नज़रों में, ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो भी ज़रूर देखें, ठीक है, जिसमें आप जान पाएंगे कि आपके पार्टनर आपको कैसे देखते हैं, मतलब कि आपकी छवि उनकी नज़रों में है कैसी, ठीक है। सो इस टॉपिक पे आपको मेरे ख्याल से ज़रूर देखना चाहिए, वो रीडिंग बहुत ही खूबसूरत सी रीडिंग है, आप लोग ज़रूर देखें। सो गाइज़, चलो रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह ये एक जनरल रीडिंग रहने वाली है, ठीक है, और वैसे ही लेना है। और जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी पर्सनल रीडिंग से रिलेटेड, ठीक है। तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलो देखते हैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है आपके लिए, ठीक है। Please universe guide me, please please universe guide me, please guide me, please guide me, please universe guide me, please universe guide me, please guide me, please universe guide me, please guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है इनके लिए, please guide me, please guide me, please guide me. Okay, queen of swords की एनर्जी है यहाँ पे। ओके, सो पहला कार्ड आ गया है हमारे पास, क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी। और कार्ड्स देखते हैं हम। Please universe guide me. Okay, मेरे पास यहाँ पे टू कार्ड्स हैं, ठीक है, और वो भी जो है ना टू कार्ड्स हैं यहाँ पे, देख रहे हो आप लोग, टू कार्ड्स हैं मेरे पास, तो मैं टू कार्ड्स नहीं लेती हूँ। और देखते हैं cards. Please guide me. Eight of cups, okay, और देखते हैं, please guide me. Okay, king of wands का कार्ड है। Okay, please guide me, please guide me. Okay, ten of swords है यहाँ पे। Please guide me, please universe guide me, please guide me, please guide me.
व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। ओके, और कार्ड देखते हैं क्या कार्ड्स है मेरे पास। Please guide me, please guide me. Okay, so देख रहे हो आप लोग बहुत ज़्यादा कार्ड्स हैं। So please, ace of swords का कार्ड है। Okay, ace of swords, ten of pentacles, और देख लेते हैं cards. Wow, eight of wands. हम्म, यहाँ पे द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है। ओके, लास्ट कार्ड मैं निकाल रही हूँ। ओके, फोर ऑफ सॉर्ड्स। चलो बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। क्वीन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, bottom of the deck. Okay, so चलो स्टार्ट करते हैं अपनी रीडिंग को हम। सो गाइज, यहाँ पे जो साइन आया है मैं आपको बता देती हूँ। Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sag और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है यहाँ पे, और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है। यानी कि कहें तो चारों ही एलिमेंट्स हैं मेरे पास और सारे ही साइन अवेलेबल हैं, ठीक है। सो चलो गाइज रीडिंग करते हैं। सो यहाँ पे जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, कार्ड्स आपको अच्छे से दिख रहे हैं। सो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर की करंट फीलिंग हम चेक कर रहे हैं। आपके पार्टनर देख रहे हो किस दर्द में है, किस तकलीफ़ में है। यहाँ पे टेन ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ में है ये पर्सन, बहुत ही ज़्यादा इनको पेन हो रहा है। कहें तो आप लोग, बहुत सारे लोग हो सकता है कि नो कांटेक्ट में होगे, जिसके कारण से आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, आप दोनों की बातें नहीं हो पा रही हैं और इस पर्सन को बड़ा तकलीफ़ हो रहा है, यानी कि ब्रेकअप हुआ है आप दोनों का। ये एनर्जी आपकी भी हो सकती है, ठीक है, क्योंकि एनर्जी वाइस वर्सा हो सकती है। तो यहाँ पे जो कार्ड है वो मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन का जो है ना अभी हाल बुरा है, यानी कि तकलीफ़ में है ये पर्सन। ये ये पर्सन पेन फील कर रहे हैं। जो होता है ना इनके साथ जो चीज़ें हुई हैं, यानी कि ये जो दर्द, ये तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं, इनको लग रहा है कि शायद ये मेरा जो है ना कर्मा है, या कहें तो आ, शायद मैं इसी के लायक हूँ, इसलिए मुझे ये दर्द और ये तकलीफ़ महसूस हो रही है। आपके पर्सन की करंट फीलिंग, यहाँ पे आपके पर्सन की करंट फीलिंग ये भी दिख रही है कि यहाँ देखो गाइज, यहाँ पे जो है आ, ये कार्ड एट ऑफ कप्स का कार्ड मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन की अभी जो चाहत हो रही है, या फिर कहें तो अभी जो इनको एक रास्ता दिख रहा है, यानी कि एक उम्मीद की किरण जो है वो दिख रही है कि इनको जो है ना अभी ये सिचुएशन यानी कि ये जो रिलेशनशिप है, ठीक है, यानी कि कहें तो आपका प्यार, आपका जो सम्मान है या फिर आपका प्यार है, आप दोनों का प्यार है, उससे जो है ना ये पर्सन अभी थोड़े टाइम के लिए ब्रेक लेना चाहते हैं, क्योंकि इनको लग रहा है कि शायद मैं इस एनर्जी में जाऊंगा और डीपली जाऊंगा तो मैं डिप्रेशन का शिकार हो जाऊंगा, क्योंकि पहले से ही ये पर्सन बहुत ज़्यादा डिप्रेशन है, है ना। तो यहाँ पे ये है और यहाँ पे ये पर्सन आपसे बात भी करना चाहते हैं, जो कि मुझे बता रहा है कार्ड कि ये इस पर्सन की चाहत है कि आपसे बात हो, यानी कि ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं। करंट फीलिंग में मुझे नज़र आ रही है कि ये जल्द से जल्द जो है ना आपसे बात करना चाहते हैं, क्योंकि आप इनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट पर्सन हो, आपसे ये पर्सन बेहद प्यार करते हैं। किंग ऑफ वैंड्स की एनर्जी माना माना यहाँ आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि हाँ मैं मानता हूँ या मानती हूँ कि हाँ मैंने गलती की है, या कहें तो मैंने उस टाइम अपने रिलेशनशिप पे वर्क नहीं किया या ध्यान नहीं दिया जिस टाइम मुझे बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी था ध्यान देना, लेकिन मैं नहीं दे पाया, ठीक है। तो इस कारण से इन्होंने आपको खोया है या इस रिलेशनशिप को खोया है। सो इस पर्सन को अब एहसास हो रहा है, ओके। तो यहाँ पे ये है और ये पर्सन अभी वेट कर रहे हैं, यानी कि ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं, काफ़ी रोमांटिक पर्सन है ये। तो मुझे ये दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आपका वेट कर रहे हैं, आपसे बात करने का, आपसे रियूनियन का वेट कर रहे हैं। ये पर्सन जब बिस्तर पे जाते हैं, यानी कि जब भी अकेले हो या बिस्तर पे हो, तब ये पर्सन के दिल में, दिमाग में आपका ख्याल आता है, ये सोच में पड़ जाते हैं पर्सन, ठीक है। आपकी आपके बारे में सोचना है ना, आपके बारे में जो इनकी समझ है, सोच है, उस बारे में जो है ना ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा थिंकिंग है यहाँ पे, ठीक है। ये पर्सन आपको मुझे लगता है कि मैनिफेस्ट भी करते हैं, क्योंकि यहाँ पे दोनों तरफ से ही प्यार दिख रहा है। मुझे लगता है कि इस पर्सन की इंट्यूशंस काफ़ी एक्टिव हैं, इस पर्सन की अंतर मन या कहें तो अंतर आत्मा, ठीक है, इनको गाइड, इनको एंजल्स गाइड गाइड करती हैं और इनको ऐसा महसूस होता है आपके लिए कि हाँ आप भी जो है ना, आप भी इनको काफ़ी याद करते हो, काफ़ी मिस करते हो और अभी भी आप वेट कर रहे हो इनका। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन का ये है कि शायद हो सकता है कि आप दोनों के बीच में फैमिली इशू रहे हों, जिसकी वजह से आपके पर्सन ने आपका स्टैंड नहीं लिया, या कहें तो आपके पर्सन ने जो है ना यहाँ पे आपके लिए वो चीज़ नहीं किया, ठीक है। यानी कि कहें अगर फैमिली इशू है आप दोनों के बीच में तो ये पर्सन फैमिली को ही लेकर के चलना ज़्यादा अच्छा समझते थे या ज़्यादा अच्छा अभी भी समझते हैं। तो मुझे यही दिख रहा है कि ये पर्सन फैमिली के लिए कुछ भी कर देंगे, ठीक है। फैमिली ही इनके लिए कुछ है, यानी कि क्या है इनका मतलब क्या है कि बाद में आप आते हो, पहले इनकी फैमिली आती है, ठीक है, आती है तो, लेकिन यहाँ पे अभी भी इस पर्सन की चाहत है या कहें तो प्यार है जिसको ये पर्सन अपनाना चाहते हैं। जैसे ये पर्सन प्यार करते हैं आपसे, ठीक है, पहले जैसे प्यार करते थे वैसे ही प्यार करते हैं। देखो यहाँ पे मदर इशू भी हो सकता है, फादर इशू भी हो सकता है, मदर और फादर दोनों ही कार्ड मेरे पास आए हैं, ठीक है। तो यहाँ यही दिख रहा है कि ये पर्सन को कोई जो है ना बड़ा ही रूडली या कहें तो बड़ा ही कंट्रोलिंग है जो इनको गाइड कर रहा है, और इसकी वजह से ये पर्सन काफ़ी परेशान भी हैं, क्योंकि एक तो चाहत होती है इनको आपसे बात करने की, लेकिन ये पर्सन जो है ना बात नहीं कर पाते हैं, ठीक है, क्योंकि बात नहीं कर पाते हैं, क्यों नहीं बात कर पाते हैं, तो इनकी फैमिली राज़ी नहीं होती है। ये आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। आपका जो हक है, आपका जो अधिकार है, आप जो जिसके लिए आए हो, यानी कि इनकी लाइफ में जिसके लिए आप आए हो, वो आपको अधिकार, वो प्यार ये पर्सन आपको देना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है, तो इस पर्सन को वेट है, आप भी वेट कर रहे हो और इस पर्सन को भी वेट है कि आ, आप दोनों का रियूनियन होगा, आप दोनों जो है ना इस आ, कह सकते हैं कि आ, ये जो व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है, ये चक्र, ठीक है, यानी कि ये जो समय का चक्र है या पहिया है, ये एक दिन ज़रूर घूमेगा और आप दोनों फिर से एक होगे, ठीक है। इसीलिए ये पर्सन जो है ना, देख रहे हो यहाँ पे क्वीन ऑफ वैंड्स का, आप बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, बहुत ही खूबसूरत हो, आपकी जो एनर्जी है ना, माशाल्लाह क्या एनर्जी है आपकी, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत हो आप। और आपकी एनर्जी जो है ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ, आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, ठीक है, यानी कि जो जैसा होता है उसको वैसा बोलते हो, ठीक है, आप घी मक्खन लगाने वाले पर्सन नहीं हो, है ना, बटरिंग करने वाले पर्सन नहीं हो। और यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि देखो ये पर्सन आपके बारे में कितना थिंकिंग करते हैं, देख रहे हो ना, करंट फीलिंग हम चेक कर रहे हैं और देख रहे हो कितना थिंकिंग कर रहे हैं ये पर्सन, बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं आपके बारे में।
अपने आप को रिग्रेट फील करते हैं, जैसे कि इन्होंने जो किया है, ठीक है, आपके लिए स्टैंड नहीं लिया है, या फिर कहें आप, आपको जो है ना किसी और की वजह से, किसी और की वजह से आपको छोड़ा है आपके पर्सन ने, या फिर आपको इग्नोर किया है, तो अब ये जो है ना पर्सन रिग्रेट फील करते हैं आपके लिए। और इनको रिग्रेट करना भी चाहिए क्योंकि आपकी एनर्जी जो है, आपकी एनर्जी हाई एनर्जी है। आप ऐसे पर्सन हो जो काफ़ी मैच्योर है, काफ़ी कह सकते हैं कि एक ममता वाली जो होती है ना कि ममता वाली, ममता भरी निगाहों से देखना है ना, वो भी है। लेकिन यहाँ पे आपके पर्सन ये भी थिंकिंग करते हैं कि इसके मन में कुछ होता है और दिल में कुछ होता है और दिखाती कुछ है। तो थोड़ा सा जो है ना यहाँ पे पॉजिटिव थिंकिंग ही है, कोई निगेटिव थिंकिंग नहीं है। तो ऐसी भी एनर्जी है। वहीं मैं पेज ऑफ वैंड्स का कार्ड है जो कि बता रहा है कि आपके पर्सन काफ़ी पैशनेट हैं आपके लिए। इनकी करंट फीलिंग दिख रही है कि आपके पर्सन काफ़ी पैशनेट हैं आपके लिए, आपसे बात करने के लिए, इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ने के लिए ये पर्सन बेहद बेहद बेकरार हैं, या कहें तो एकदम से ये तैयार हैं कि हाँ मुझे उनसे बातें करनी है, अपने रिलेशनशिप में आगे बढ़ना है। जैसा कि मैंने कहा यहाँ पे मदर इशू है तो हो सकता है अगेन मदर इशू हो, या फिर ये एनर्जी आपकी हो सकती है। मैंने कहा कि आप बहुत ही मैच्योर पर्सन हो, बहुत ही केयरिंग पर्सन हो यहाँ पे, ठीक है। हो सकता है कि आपके बच्चे भी होंगे या फिर आपके पर्सन के बच्चे हो सकते हैं। तो यहाँ पे ये भी है, हो सकता है कुछ लोग मैरिज मैरिज करने के बारे में अपने पर्सन से सोच रहे थे, लेकिन मैरिज किसी कारण से नहीं हो पाई है, ठीक है। तो आपके पर्सन ने आपको पहले से ही अपनी वाइफ माना है, आप जो आपकी जो एनर्जी है उसको इस पर्सन ने पहले ही एक्सेप्ट कर लिया है। तो यहाँ पे तो काफ़ी अच्छी एनर्जी दिख रही है कि आपके पर्सन आपसे बेहद प्यार करते हैं, वो आ, बेहद कहें तो बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है। देख रहे हो ना, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है, बहुत प्यार है। यहाँ पे जजमेंट का भी कार्ड है, यानी कि आपको जजमेंट मिलेगा, ठीक है। आप वेट कर रहे हो, इतने टाइम से वेट कर रहे हो, तो आपको जजमेंट मिलना ही है, ठीक है, आपको जजमेंट मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ, ये मुझे दिख रहा है कि हाँ आपको जजमेंट मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो आप जस्टिस का कार्ड है, जस्टिस का कार्ड भी मुझे सेम एनर्जी दिखा रहा है कि हाँ यहाँ पे आ, आपके पार्टनर को और आपको, ठीक है, यानी कि आपके इंतज़ार का फल आपको मिलने वाला है। आपके पर्सन आपसे दोबारा कांटेक्ट करने वाले हैं, यानी कि ये दोबारा रिलेशनशिप स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली एनर्जी है। और चलो मैं एक और कार्ड से देख लेती हूँ कि आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है आपके लिए, ठीक है। सो आप लोग वो रीडिंग ज़रूर देखना जो मैंने पहले रीडिंग किया है, यानी कि आप अपने पार्टनर की नज़रों में कैसे हो, उससे भी कुछ ना कुछ आइडिया आपको मिल जाएगा उनकी थिंकिंग के बारे में, ठीक है। सो चलो तो देखो यहाँ पे दोनों को बैलेंस करना होगा, यानी कि आपके पर्सन जो है एक बैलेंस बनाने के बारे में सोच रहे हैं, यानी कि दोनों को बैलेंस करके दोनों को एक दूसरे को समझना होगा और समझ के जो है ना यहाँ पे एक कोई एक्शन लेना होगा। कोई एक्शन क्या, यहाँ पे रीयूनियन होगा, ठीक है। दोनों का रीयूनियन हो जाने के बाद दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझ पाओगे और दोनों ही इस रिलेशनशिप में काफ़ी अच्छे तरीके से एक बैलेंस करके इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। और कार्ड देखते हैं। ज़्यादा रीडिंग जो है ना मैं लंबी नहीं करना चाहती हूँ, ठीक है। तो एक शॉर्ट सी रीडिंग हम करेंगे, ठीक है। फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा लंबी ना हो रीडिंग, ठीक है। चलो, क्योंकि मेरे पास भी थोड़ा टाइम का <laughs> अभाव है, <laughs> ठीक है। सो चलो देखते हैं। वाह, देखो यहाँ पे जो भी झगड़े हुए हैं, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, जो भी चीज़ें हुई हैं आप दोनों के बीच में, या फिर कहें तो यहाँ पे जो डिस्टेंस डिस्टेंस आ गया था, या कहें तो किसी तीसरे की वजह से आप दोनों के रिश्ते में जो दरार आ गई थी, अब वो जो है ना चीज़ें यहाँ पे मुझे ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं। आप दोनों का रीयूनियन होता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जी है यहाँ पे। आप अपने पर्सन पर्सन को हील करते हुए नज़र आ रहे हो मुझे, उनका दिल टूटा हुआ है और आप ही उनका दिल तो जोड़ोगे, ठीक है। कि चाहे किसकी वजह से भी टूटा हुआ है, लेकिन आप ही हो जो इनका दिल फिर से जोड़ोगे, ठीक है। तो कह सकते हैं कि दर्द पे मलहम लगाने का काम आप करोगे, ठीक है। सो चलो और देखते हैं, लास्ट कार्ड मैं निकालती हूँ इस डेक से, ठीक है, लास्ट कार्ड। ओके, तो यहाँ पे आ, मुझे ये भी दिख रहा है कि कोई आ, शायद आप हो या फिर आपके पर्सन हैं, दोनों में से कोई एक ऐसा पर्सन है जो कि डरा हुआ है, ठीक है, जो कि डरा हुआ है अंदर से, लेकिन क्या है कि नहीं, ठीक है, आप किसी भी मुसीबत का सामना कर सकते हो। आपके पर्सन को ऐसा भी फील होता है कि हाँ मैं किसी भी मुसीबत का सामना कर सकता हूँ। ये जो हम लोगों में डिस्टेंस आई है ये एक टाइम पीरियड के लिए ही है और ये जो है ना जल्द ही ख़त्म भी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पर्सन को टाइम चेंज होने का वेट है और आप दोनों के रियूनियन का वेट है, मुझे इनका दिख रहा है। और ये नेक्स्ट एक्शन कब लेंगे आप लोग यही पूछना चाहोगे, तो यहाँ पे नेक्स्ट एक्शन जो है मुझे दिख रहा है, आ, मैं जो कार्ड में देख रही हूँ four days, four weeks, four month, किसी किसी के लिए फोर आवर्स भी हो सकते हैं कि आपके पर्सन से आपका कांटेक्ट हो जाए, ठीक है। इतने टाइम पीरियड में आपके पर्सन से आपका कांटेक्ट बन जाएगा।
ठीक है, तो देख रहे हो ना, ये आप आ, ये गाइडेंस भी ले रहे हैं आपके पर्सन <laughs> किसी ना किसी से गाइडेंस लेने की भी कोशिश कर रहे हैं या आ, किसी से पूछताछ कर रहे हैं आपके बारे में। सो गाइडेंस यहाँ पे ली जा रही है आपके लिए, ठीक है। सो गाइज ये रही आपकी reading. So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।